नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने परिवार Rojgar with Pramod YouTube channel पर। दोस्तों आज हम इस वीडियो में मैथ के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं और यह मिसलेनियस क्वेश्चन है दोस्तों, ये पेपर से लिया गया क्वेश्चन है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, बीएसएफ की तैयारी कर रहे हैं, एसएसबी का, आईटीबीपी का, या फिर एसएससी के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है दोस्तों, तो जितने भी 20 क्वेश्चन इसमें हमने लिया है और 20 के 20 क्वेश्चन ऐसे महत्वपूर्ण हैं दोस्तों जो आप बार-बार किसी परीक्षा में रिपीट होते हुए देखते हैं। ठीक है, आशा है कि आपको हर एक चीज़ समझ में आएगा और मैं आपको बेहतरीन तरीके से सिखाने समझाने का भी प्रयास करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा लीजिए, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, चलिए तो आ जाइए दोस्तों जल्दी से आप लोग सभी लोग इसको वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने यहाँ पर है, इकतालीस नंबर क्वेश्चन, यहाँ से पहला क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि यदि किसी संख्या के 40% में 165 जोड़ा जाता है तो परिणामी संख्या वही संख्या होगी, वह संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों, का आसान तरीका क्या है लगाने का दोस्तों, बहुत ज़्यादा इसमें डीपली नहीं जाना है, बहुत ही सिंपल तरीके से इसको सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों, इसको हम रेशियो मेथड से बता रहे हैं कैसे इसको लगाना है। 40% को आप भिन्न में तोड़ेंगे तो 40% का मतलब होता है दो बट्टे पाँच, दो बट्टे पाँच। चालीस परसेंट का मतलब होता है दोस्तों दो बट्टे पाँच। कहा है कि ये यदि किसी संख्या के 40% में 165 जोड़ा जाता है, इस ये संख्या पाँच का अगर हम पाँच का दो निकालेंगे तो 40% होगा, या पाँच का 40% निकालेंगे दो आएगा। ठीक है, अगर हम इस पाँच में सॉरी इस दो में कोई संख्या जोड़ रहे हैं जो दोबारा वह संख्या पाँच आ रही है, तो आप कितना जोड़ रहे हैं, दो से पाँच आने के लिए कितना जोड़ेंगे, तीन जोड़ना पड़ेगा, तीन जोड़ना पड़ेगा। जोड़ना तो तीन पड़ेगा, अनुपात में तीन, लेकिन वास्तव में कितना एक सौ पैंसठ जोड़े रहे हैं, यानी तीन का वैल्यू एक सौ पैंसठ है। तो भाग दीजिए, तीन से काटेंगे तो पचपन बार में कट जाएगा, तीन से भाग देंगे पचपन बार में कट जाएगा, एक का मान हो जाएगा पचपन। तो हमसे पूछा हुआ संख्या बताइए, तो वह संख्या जो नीचे का वैल्यू होता है हर में वही वह मूल संख्या होती है। तो पाँच का मान पूछा है दोस्तों, बस पाँच से दोनों तरफ गुणा कर दीजिए, पाँच से गुणा कर दीजिए और पाँच से गुणा करेंगे पाँच पच्चीस पच्चीस के पाँच हासिल दो, पाँच पच्चीस पच्चीस दो सत्ताईस, यानी दो सौ पचहत्तर इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, एक बार आप लोग कमेंट करके बता दीजिए क्या आपको सवाल समझ में आया।
चलिए ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत बढ़िया। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दोस्तों है इसमें प्रश्न नंबर बयालीस, यह दूसरा प्रश्न है। तो यहाँ कहा है कि व्यंजक, निम्नलिखित व्यंजक का मान ज्ञात करें। दोस्तों इसका मान बताना है कितना होगा। ठीक, चार विकल्प दिए गए हैं और यह दो, ये जो सवाल है दोस्तों, यह सवाल बोडमास के नियम पर आधारित है। तो आप जानते हैं बोडमास का नियम क्या होता है। सबसे पहले का को हल, हल करते हैं। का का मतलब कुछ नहीं होता है, गुणा होता है। का का मतलब क्या, क्या होता है दोस्तों? का का मतलब गुणा होता है। छः तिया अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह उसको भाग देते हैं तो दो बटे अट्ठारह यानी नौ हो जाएगा, एक बटे नौ, यानी यहाँ से आ जाएगा नौ माइनस ये दो बचा है दो और गुणे एक बटे नौ और प्लस का यहाँ तीन बचा है। इसको जब हल करेंगे दोस्तों तो यह हो जाएगा, देखिए नौ और तीन बारह, नौ तीन बारह माइनस दो बटे नौ। ठीक, इसको हल करेंगे आप तो इसमें से आप क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ग्यारह और माइनस का ए, सॉरी ग्यारह प्लस एक और माइनस का दो बटे नौ। ठीक है, देखिए दोस्तों इसको हल करने का तरीका सीखिए आप। सवाल लगाने की बात नहीं है, सवाल तो लगाना आसान है, लेकिन इसको बहुत ही फास्ट कैसे लगाएंगे, क्या तरीका होता है वो सीखिए। बारह का, बारह का हमने तोड़ दिया ग्यारह प्लस एक में और यहाँ पर माइनस दो बटे नौ है लिख दिया हमने, तो ग्यारह और प्लस नौ एक अन्य नौ, नौ में से दो गया तो सात, सात बटे नौ, यानी इसका जो फाइनल उत्तर होगा ग्यारह सही सात बटे नौ होगा। ग्यारह सही सात बटे नौ इस प्रश्न का उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है दोस्तों, शाबाश। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तीन। इसमें कहा गया है एक संख्या दूसरी संख्या के तीन गुनी है और उसका महत्तम समापवर्तक आठ है, इन संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा। चलिए दोस्तों सिंपल सा सवाल है। कहा है एक संख्या, हमने एक संख्या ए मान लिया और एक संख्या हमने बी मान लिया। कहा एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, एक संख्या यह जो है दूसरी संख्या का तीन गुनी है, अगर इसको एक हमने माना तो यह क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत तो है नहीं। इसका महत्तम कहा आठ है, तीन और एक का मौसा क्या हो जाएगा एक, तीन और एक का मौसा एक हो जाएगा और एक का मान क्या दिया है, आठ दिया है। एक का मान दोस्तों आठ दिया है, एक का मान आठ दिया है। तो कहा है कि इन संख्याओं के वर्गों का योग बताइए।
हमने एक संख्या को यहाँ पर एक संख्या तीन माना है, एक संख्या को बी मान, एक माना है, तो इन दोनों का मौसम क्या हो जाएगा, इन दोनों का मौसम एक हो जाएगा। लेकिन एक का मान कितना दिया है, मौसम आठ दिया है, तो एक का मान आठ है तो संख्या निकाल लीजिए, तो यह हो जाएगा चौबीस और आठ करने आठ, ठीक है। एक संख्या चौबीस है, एक संख्या आठ है, इन दोनों का स्क्वायर का योग पूछा है दोस्तों। चार दो छः, छः, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस का डिजिट सम हो जाएगा नौ, छत्तीस का डिजिट सम नौ, और जहाँ नौ बनता है उसको ख़त्म कर देते हैं। आठ का चौंसठ, आठ का चौंसठ यानी चौंसठ का मतलब क्या, डिजिट सम चौंसठ ऐसे लिखेंगे, जोड़ेंगे छः चार दस, डिजिट सम हो जाएगा एक, यानी ऑप्शन वही सही है जिसका डिजिट सम एक होगा। अब एक तो देखिए दोस्तों, एक इसमें भी है, ऑप्शन नंबर ए में भी है, और इसमें छः चार दस इसमें भी हो रहा है, बी में भी हो रहा है, लेकिन पाँच तीन आठ ये तो हो होगा ही नहीं, और छः तीन नौ ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। यानी या तो आप आपका उत्तर या तो ए आए या तो फिर बी आए। लेकिन दोस्तों अब आप इसमें फंस जाएंगे, तब कैसे हल करेंगे, तो इसमें कुछ नहीं दिमाग लगाना है दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीका। चौबीस का देखिए, पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है छः सौ पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है छः सौ पच्चीस होता है, पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस और आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है, ठीक है। तो दोनों को जोड़ेंगे तो लगभग लगभग यह छः सौ के छः सौ के पार जा रहा है। पच्चीस का स्क्वायर कर रहे हैं तो पच्चीस का स्क्वायर और आठ का स्क्वायर चौंसठ जोड़े रहे हैं तो छः सौ लगभग सात सौ पहुँच रहा है, लगभग सात सौ पहुँच रहा है। लेकिन हमें तो पच्चीस का करना ही नहीं है, हमें तो सिर्फ और सिर्फ चौबीस का करना है, तो उससे कम ही आएगा, यानी एक हज़ार तो होगा ही नहीं, एक हज़ार से कम ही होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। एक बार आप लोग कमेंट कर दीजिए जल्दी से, हमें यह बता दीजिए कि क्या आपको यह सवाल समझ में आया है या फिर दोबारा बताने की ज़रूरत है। शाबाश। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक निश्चित संख्या में, एक निश्चित संख्या में लड्डू दस, बीस और पच्चीस बच्चों के बीच बराबर बराबर वितरित किए जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। लेकिन अगर सत्ताईस बच्चे हैं, अगर बच्चों की संख्या सत्ताईस है तो उन्हें बराबर लड्डू देने पर तीन लड्डू शेष बच बच जाते हैं। लड्डुओं की न्यूनतम संख्या कितनी है? दो सौ, तीन सौ, एक सौ, चार सौ। अब इनमें से कौन सा उत्तर विकल्प सही होगा? अब देखिए दोस्तों इसका हल कैसे करेंगे, इसको लगाने का क्या तरीका है।
चलिए देखिए यहाँ पर आप ये जो संख्या दिया है 10, 20, 25, इनका निकाल लीजिए लघुत्तम। तो 10, 20, 25 का एलसीएम आएगा, इसका एलसीएम आएगा 100, इसका एलसीएम 100 आएगा। ठीक है, तो अब देखिए, अब लड्डू की संख्या या तो 100 होगी, लड्डू की संख्या या तो 100 होगी या फिर 100 का कोई गुणज होगा। ठीक, अब कैसे पता करेंगे कौन सा विकल्प सही होगा? तो बस क्या करना है दोस्तों, आपको 100 से भाग दे, सॉरी 27 से भाग देना है। ये विकल्प देखिए सभी लड्डू की संख्या है, या तो 100 भी ऑप्शन में दिया है, या तो 100 ही हो सकता है, या तो 200 हो सकता है, या तो 300, या तो 400। लेकिन अब कैसे पता करेंगे? तो देखिए 27 से भाग दे-, देने पर जिसमें शेषफल 3 बचेगा बस वही उत्तर है। क्लियर है? शाबाश। चलिए दोस्तों, तो आप भाग दीजिए। देखिए 100 में जब भाग देंगे 27 से, 27 या इक्का-, इक्यासी, उन्नीस सौ बच, उन्नीस सौ शेष बचेगा। तो यह तो ऑप्शन होगा नहीं, 100 तो होगा ही नहीं। ठीक, 100 तो पहले ही काट देंगे, इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं है। लेकिन दोस्तों अब आप आइए ऑप्शन नंबर बी पर। यहाँ पर जब 300 को जब भाग देंगे, 300 को जब भाग देंगे दोस्तों, 300 को जब भाग देंगे आप 27 से, तो 27 से करने 27 3 बचेगा, हो जाएगा 30, और 27 से करने 27 फिर बचेगा 3, यानी लास्ट में फाइनल शेषफल 3 बच रहा है। और यहाँ कहा है कि शेषफल 3 बच रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी ही इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला सवाल पर चलते हैं। दोस्तों अगला सवाल आपके सामने यहाँ पर यह है 45 नंबर, यानी सवाल नंबर 5 है दोस्तों। इसमें कहा है, इसमें कहा है दोस्तों, यदि ए का 10% बराबर बी है तो 20 का बी परसेंट कितना होगा। अब देखिए दोस्तों इसको लगाने का क्या तरीका है। ये कहा है कि ए का 10%, ए का 10% बी के बी है, ठीक है, तो 20 का बी परसेंट कितना होगा। देखिए यहाँ से ए का 10% बराबर क्या है, बी है। यहाँ पर कहा है बी परसेंट, बी का बीस पर, बी परसेंट, बीस का बी परसेंट, तो बी परसेंट गुणा कर दीजिए और गुणे बीस, इधर वाला मिल गया। जो काम यहाँ किए वही काम यहाँ भी कर दीजिए, यानी फाइनल आप क्या किए हैं, बीस से गुणा इधर किए हैं, यहाँ पर आप इसमें भी बीस से गुणा कर दीजिए और परसेंट परसेंट का सिंबल लगा दीजिए, यानी परसेंट का मतलब क्या, एक बट्टे सौ, यही तो होता है। चलिए अब इसको हल कर दीजिए। इसको हल करेंगे तो ये तो बीस पंजे सौ हो जाएगा, यानी एक बट्टे पाँच हो जाएगा, एक बट्टे पाँच हो जाएगा, और पाँच से यह कटेगा दो बार में, पाँच दूना दस, यानी यह फाइनल जो उत्तर आएगा वह आएगा ए का ए का दो परसेंट, ए का दो परसेंट, ए का दो परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर, इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है दोस्तों, यह बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर है दोस्तों। जल्दी से आप लोग कमेंट करते रहिए दोस्तों, आप लोग कमेंट लाइक करते रहिए ताकि हमें पता चले कि आप को हर चीज़ समझ में आ रहा है, आप संतुष्ट हैं दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न में चलते हैं दोस्तों, और अगला प्रश्न यहाँ पर है, इसको थोड़ा सा हम जूम करते हैं। चलिए दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर प्रश्न नंबर छः, प्रश्न नंबर छः का कह रहा है दोस्तों, यह कह रहा है कि एक व्यक्ति ने अट्ठारह हज़ार रुपये में एक रेफ्रिजरेटर खरीदा, दो वर्ष के बाद उसने उसकी मरम्मत पर पच्चीस सौ रुपये खर्च किए और इसे बारह हज़ार तीन सौ रुपये में बेच दिया। हानि परसेंट बताइए। दोस्तों बहुत ही सिंपल बात है, बहुत ही सिंपल सा सवाल है दोस्तों। अगर एक आदमी अट्ठारह हज़ार रुपये में ख़रीदा है और मरम्मत करने में पच्चीस सौ रुपये खर्च किया है तो ये लागत मूल्य में जुट जाएगा, यानी खरीदा गया मूल्य, क्रय मूल्य और मरम्मत कराया हुआ मूल्य, ये दोनों जुट के क्रय मूल्य का, क्रय मूल्य में क्रय मूल्य हो जाएगा, यानी लागत मूल्य का काम करेगा। यही दोनों लागत मूल्य हैं। जैसे मान लीजिए आप एक साइकिल खरीद रहे हैं, आप साइकिल को बनवा दे रहे हैं, तो बनवा रहे हैं तो वो खर्चन कर रहे हैं उसमें, तो वह भी क्रय मूल्य है, तो इसमें दोनों जुट जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। तो क्रय मूल्य कितना हो जा रहा है देख लीजिए, यहाँ से दो जीरो, वहाँ से दो जीरो तो आना ही आना है, दो शून्य आना ही आना है। इसके बाद तीसरा अंक यहाँ पर पाँच आ जाएगा और यहाँ से चौथा अंक आठ दो दस हो जाएगा और यहाँ से एक एक दो, इतना हो जाएगा। अनुपात से लगाइए दोस्तों, आसान तरीका है, कोई दिक्कत थोड़ी ना है इसमें। चलिए यहाँ से दो शून्य कटेगा, दो शून्य कटेगा। इसके बाद देख-, देखिए दोस्तों, पच्चीस दो सौ पाँच बच रहा है, यहाँ एक सौ तेईस बच रहा है, यानी दो सौ पाँच रुपया में आप खरीदे हैं और एक सौ तेईस रुपये में बेच रहे हैं, तो कितने का नुकसान हो गया दोस्तों देख लीजिए। यहाँ से, यहाँ से पाँच में से तीन घटाएंगे तो बचेगा दो, और दस में से दो गया तो बचेगा आठ, ठीक है, बयासी का नुकसान हो गया किस पे, दो सौ पाँच पे, दो सौ पाँच पे गुणे सौ। चलिए इसको काट के चेक कर लीजिए, पाँच से काटिए, पाँच चौको बीस, पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना दस, बीस, इकतालीस दूना होता है दोस्तों बयासी, और दो बिसहिया में चालीस, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा चालीस परसेंट। इसमें कोई दिक्कत परेशानी है दोस्तों? शाबाश दोस्तों, बहुत अच्छा, आपको हर चीज़ समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अगला प्रश्न आपके सामने है कि किसी सेल में इत्र अंकित मूल्य पर 25% की छूट के साथ उपलब्ध है। यदि सेल में इत्र का मूल्य इतना रुपये यानी अड़सठ सौ तिहत्तर रुपये है तो इत्र का मूल्य अंकित मूल्य कितना है? चलिए दोस्तों, किसी सेल में इत्र अंकित मूल्य पर 25% छूट के साथ उपलब्ध है। 25% को दोस्तों भिन्न में बदल दीजिए पहले, तो 25% का मतलब होता है दोस्तों एक बट्टे चार, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे चार, पच्चीस परसेंट का मतलब एक बट्टे चार, ठीक है। यानी उसका अंकित मूल्य था चार, एक रुपये की छूट मिला, एक अनुपात का छूट मिला, तो बिका कितने में, तीन में। तो कहा यदि सेल में इत्र का मूल्य अड़सठ सौ तिहत्तर है, यानी तीन का मान अड़सठ सौ तिहत्तर, तीन से काट के चेक कर लीजिए कितना रहा है, तीन दूना छः, तीन दूना छः, दो बचेगा, तीन नवा सत्ताईस और तीन इक्यानवे तीन, इतना हो रहा है बाईस सौ इक्यानवे। तो इत्र का मूल्य अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए, यानी चार का मान पूछा है तो चार से गुणा कर दीजिए, चार से गुणा करेंगे तो उत्तर आ जाएगा, इकाई का अंक चार आएगा। दोस्तों दो ऑप्शन में चार है तो यानी ये तो होगा ही नहीं, ये दोनों ए और बी तो होगा ही नहीं। अब कैसे इसको हल करेंगे, या तो आप गुणा करिए या तो डिजिट सम लगाइए। दोस्तों डिजिट सम आसान तरीका है, यहाँ नौ खत्म हो गया, चार, सॉरी दो दो चार एक पाँच, पाँच चौको बीस, बीस का डिजिट सम आएगा दो, जिस ऑप्शन का डिजिट सम दो आएगा वही उत्तर सही होगा। अब यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से नौ तो ख़त्म हो गया, छः चार दस, दस का डिजिट सम एक आएगा, तो ये तो होगा ही नहीं। यहाँ से आइए, ये तो नौ ख़त्म हो गया और छः चार दस एक ग्यारह, ग्यारह का डिजिट सम क्या हो जाएगा, ग्यारह को जब वापस जोड़ेंगे तो ये दो हो जाएगा, यानी इसका डिजिट सम आ रहा है दो, यानी ऑप्शन नंबर सी ही सही होगा। क्लियर है दोस्तों? चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं, और अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, देखिए 25 प्रक्षेपणों का औसत 50 है। यदि शुरुआत में 13 प्रक्षेपणों का औसत 40 है तो अंतिम और अंतिम 13 प्रक्षेपणों का औसत अंठावन है, तो तेरहवां प्रक्षेपण ज्ञात कीजिए। दोस्तों देखिए, बिल्कुल आसान और सरल तरीका है इसको हल करने का, ठीक है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है। देखिए 25 टोटल प्रक्षेपण थे जिनका औसत था 50, यानी 25 पंजे एक सौ पच्चीस, यह हो जाएगा टोटल प्रक्षेपण का योग इतना आएगा आएगा। शुरुआती तेरह का चालीस था, तेरह चौको बावन, तेरह चौको दोस्तों बावन होता है, यानी पाँच सौ बीस, और अंतिम का तेरह का अंठावन है, तो अंठावन का तेरह अट्ठे एक सौ चार होता है दोस्तों, तेरह अट्ठे एक सौ चार हासिल का दस, और तेरह पंजे पैंसठ और दस पैंसठ दस छिहत्तर पचहत्तर, पचहत्तर हो गया। इसको दोनों को जोड़ लीजिए, ये हो जाएगा चार पाँच दो सात, सात पाँच बारह, ठीक है, बारह सौ चौहत्तर आ रहा है दोस्तों। शुरू का तेरह थे, लास्ट के तेरह, छब्बीस न हो गया, हमें चाहिए कितना, पच्चीस, यानी एक संख्या दो बार गिन ली गई है, तो एक संख्या दो बार गिन ली गई है तो इसका योग हो गया है, योग इसका हो गया है बारह सौ चौहत्तर, तो बारह सौ पचास घटा दीजिए, पता चल जाएगा कौन सी संख्या है, तेरहवां, चार हो जाएगा। इकाई का अंक चार आएगा दोस्तों, और एक ही ऑप्शन में इकाई का अंक चार है, और वो भी कौन सा है दोस्तों, वह है चौबीस, तो चौबीस इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न पर चलते हैं, और अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर यह है, इसमें कहा है दोस्तों यह अनुपात का सवाल है, P का मान P अनुपात Q, P का मान है दोस्तों दो और Q का मान क्या है, तीन है। बस यहाँ पर कुछ नहीं करना है, यहाँ पर P और Q का मान रखना है। तो P का मान दो रखेंगे, Q का मान तीन रखेंगे। P का मान दो, दो दूनी चार हो जाएगा, और Q का मान तीन, चार तीन सात। देखना दोस्तों शुरू में सात आएगा, शुरू में सात आएगा, सात एक अभाज्य संख्या होती है, तो अभाज्य संख्या है तो इधर ऐसी तो है नहीं, कट जाएगी, कटने वाली संख्या तो है नहीं। तो ला शुरू में देखना है कि किसमें सात है, आगे हल नहीं करना है, सात चेक कर लीजिए, एक ही ऑप्शन है तो बस ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे चलते हैं अगला प्रश्न, दो संख्याओं यक्स और वाई का अनुपात चार अनुपात सात है। यदि यक्स में छः जोड़ा जाए और वाई में सात घटाया जाए तो उनका अनुपात तीन चार हो जाता है, ठीक है। तो यक्स और वाई के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। चलिए दोस्तों अब इसको कैसे हल करना है, चार और सात है, पहला यक्स है दूसरा वाई है। यक्स में कहा छः जोड़े दिया जाता है, जोड़े दिया गया, और वाई से सात घटा दिया जाता है, घटा दिया गया।
तो वह संख्या तीन और चार के अनुपात में हो जाती है। बस इसी को हल कर दीजिए, उत्तर आपके सामने है। इसको कैसे हल करते हैं दोस्तों, यह तरीका समझिए। इसको हल करने का सबसे आसान तरीका क्या होता है, चलिए यहाँ पर आइए, इसको ऐसे हल करिएगा। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों इसको कैसे, इस, इस सवाल को कैसे हल करते हैं। देखिए चार का गुणा करिएगा चार में, चार का गुणा किसमें करिएगा, चार का गुणा चार में करिए, चार चौका सोलह हो जाएगा, ठीक है, चार चौको सोलह। फिर तीन का गुणा सात में करिए, तीन साते इक्कीस, सोलह में से इक्कीस घटाएंगे तो सोलह पाँच इक्कीस, बचेगा क्या, पाँच, पाँच बचेगा, ठीक है, पाँच बराबर। इसके बाद क्या करना है दोस्तों, इसके बाद चार का गुणा एक बार छः में करना, छः चौको चौबीस हो जाएगा, प्लस का चौबीस होगा, और सात का तीन में सात तिया इक्कीस, माइनस का इक्कीस होगा। बस इन दोनों को घटा देना है, और जब घटाएंगे दोस्तों तो यह प्लस हो जाएगा, तो इक्कीस और चौबीस से जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस, पाँच से भाग देंगे पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा नौ, एक का मान दोस्तों नौ आ गया। तो पूछा है यक्स और वाई के बीच का अंतर, तो यक्स संख्या पहले शुरुआत में जो संख्या दिया है इसका अंतर पूछा है, तो बस अंतर कितना हो जाएगा, तीन और सात, सात और चार, चार और सात का अंतर क्या हो जाएगा तीन, बस तीन का मान पूछा है, तीन से गुणा कर दिए, नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर यह है, पचहत्तर लीटर के एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन दो है, यदि यह अनुपात एक दो करना हो तो कितना पानी मिलाना होगा। शुरुआत में कितना है, तीन और दो के अनुपात में, ठीक है, और कितना करना हमें एक और दो के अनुपात में। दूध और पानी, यह मिल्क है और यह वाटर है। दोस्तों ये पूछा कितना पानी मिलाना होगा, वाटर मिलाने की बात कर रहा है, मिल्क नहीं, तो मिल्क मिलाना है क्या हमें, वाटर, तो पानी को तो छेड़ना नहीं है, तो पानी पहले तीन था, अभी भी तीन होना चाहिए था, लेकिन तीन तो है नहीं, तो तीन से गुणा कर दीजिए, तीन से गुणा करेंगे दोनों में होगा, तो तीन करने तीन यहाँ से हो जाएगा और तीन दूना छः। देखिए दोस्तों पानी पहले क्या था दो, अब कितना हो गया छः हो गया, कितना बढ़ गया, कितना बढ़ गया? चार बढ़ गया, यानी चार का मान निकालना है हमें। लेकिन शुरुआत में था कितना? तीन दो पाँच अनुपात पाँच का मान कितना था? पचहत्तर, यानी पंद्रह पचे पचहत्तर, एक का मान पंद्रह आ जाएगा। दोस्तों चार का मान पूछा है तो चार से पंद्रह में गुणा करेंगे, पंद्रह चौको साठ लीटर, बी ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, पाँच वर्ष पूर्व ए बी सी की औसत आयु बीस वर्ष थी। पाँच वर्ष पूर्व औसत आयु तीन लोगों का औसत आयु, तो तीन लोगों का योग कितना हो जाएगा? बीस तिया साठ, यह पाँच वर्ष पहले था, आज कितना होगा? यानी पंद्रह साल जुट जाएगा इसमें। पाँच साल ए भी बड़ा होगा, पाँच साल बी भी बड़ा होगा, पाँच साल सी भी बड़ा होगा, यानी पंद्रह साल इसमें जुट जाएगा। तो पंद्रह साल जुटेगा तो क्या हो जाएगा? पचहत्तर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। छः वर्ष पहले बी और सी की औसत आयु नौ नौ वर्ष थी, दो लोगों का, बी और सी का, तो नौ दूनी अट्ठारह, छः साल पहले की बात है। आज कितना होगा? तो बारह साल इसमें जुट जाएगा, छः साल बी का और छः साल सी का, तो जुट जुटेगा तो हो जाएगा तीस। यह आज का, यह भी आज का है। कह रहा अब से तीन वर्ष बाद ए की आयु कितनी होगी? ये भी आज का है, ये भी आज का है, तो इसमें से देखिए ये तीनों का है, ए बी सी का और ये बी सी का है, तो इसमें से अगर तीस घटा देंगे तो ए का निकल जाएगा, तो तीस से घटाएंगे पचहत्तर में से तो होगा पैंतालीस, पैंतालीस होगा। यह आज का है, लेकिन पूछा है अब से तीन वर्ष बाद, तो तीन इसमें जोड़ेंगे तो पैंतालीस तीन अड़तालीस, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर आया है कि बारह व्यक्ति बीस मीटर लंबा गड्ढा आठ दिनों में खोद सकते हैं, उसी चौड़ाई और गहराई वाला तीस मीटर गड्ढा छः दिनों में खोदने के लिए आवश्यक व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करें। चलिए दोस्तों देखिए M one D one, M one D one H one बटे डब्लू वन, इसी पर लगने वाला सवाल है या, तो इसको जो कार्य है वह दोस्तों नीचे लिखते हैं। एम वन मतलब व्यक्ति कितने हैं? बारह, बारह, टोटल काम कितना करना है? बीस, ये तो नीचे होगा बीस, बीस होगा दोस्तों नीचे, बीस होगा नीचे, गुणे आठ, गुणे आठ बराबर करा है कि उतना ही चौड़ाई और गहराई वाला तीस मीटर गड्ढा खोदना है, तीस मीटर, तो छः दिन में कितने व्यक्ति की आवश्यकता होगी? बस इसी को हल कर दीजिए, यक्स का मान निकाल दीजिए, उत्तर आपके सामने है। तो इसको हल करिए, छः पंजे तीस, पाँच से भाग देंगे पाँच चौको बीस, और चार से भाग देंगे चार दूनी आठ, और बारह दूनी चौबीस, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक, चलिए दोस्तों एक बार आप लोग फिर कमेंट करिए, कमेंट करते रहिए, बताते रहिए कि आपको मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है या फिर नहीं समझ पा रहे हैं। आप लोग हमें बताएंगे तभी हम समझ पाएंगे। ठीक है दोस्तों, बाकी हम प्रयास कर रहे हैं कि आपको भली भांति अच्छे तरीके से समझाने का। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न में चलते हैं। टाइम एंड वर्क, पाइप और टंकी से सवाल है यह। कह रहा है कि पाइप ए और पाइप बी एक टंकी को क्रमशः बारह घंटे और अट्ठारह घंटे में भर भर सकते हैं, ठीक, जबकि पाइप सी भरी हुई टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है। ए और बी साढ़े चार घंटे के लिए खोला जाता है और फिर बंद कर दिया जाता है। सी अकेले इस टंकी को कितने घंटों में खाली कर देगा? ये बहुत ही बेहतरीन सवाल है और बहुत ही सिंपल आसान सवाल है दोस्तों। देखिए इस सवाल को हल करने का तरीका समझिए क्या है कि इसमें ए है, बी है और सी है। ए भर रहा है बारह घंटा ले रहा है, बी भर रहा है अट्ठारह घंटा ले रहा है, लेकिन सी आठ घंटा में सबको खाली कर दे रहा है। तो इनका निकाल लीजिए आप लघुत्तम, जो लघुत्तम आएगा वही टंकी की टोटल कैपेसिटी है, वही टोटल क्षमता है उसका। तो यहाँ से तो नौ हो जाएगा, बहत्तर इसका लघुत्तम आएगा दोस्तों, बहत्तर, बहत्तर, बारह छः बहत्तर, अट्ठारह चौक बहत्तर और आठ नौ बहत्तर। यह सी निकालने वाला तो यहाँ माइनस लगा देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ए और बी को साढ़े चार घंटे के लिए खोल दिया गया, साढ़े चार घंटा के लिए अगर खोला गया है तो यह साढ़े चार घंटा मतलब नौ बटे दो। ए और बी को खोला गया दोस्तों, और ए और बी भरने वाले हैं तो छः चार दस, एक घंटा में दस लीटर भरेंगे, तो साढ़े चार घंटा में कितना भरेंगे, दो पाँच दस, पाँच नौ पैंतालीस, पैंतालीस लीटर दोस्तों भरेंगे। पैंतालीस लीटर भर रहे हैं। अब भरे हैं उसके बाद इसको बंद कर दिया गया और उसके बाद क्या हुआ, सी अकेले कितना घंटा में खाली कर देगा दोस्तों। टोटल तो क्षमता टंकी का है बहत्तर, लेकिन ए और बी भरे कितने हैं, जितना भरा है उतना ही तो खाली होगा। तो पैंतालीस लीटर भरा गया है, पैंतालीस लीटर खाली होगा। पैंतालीस लीटर खाली होने में सी नौ के क्षमता से खाली करेगा तो नौ पंजे पैंतालीस, पाँच घंटे का समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करिए, बताइए क्या आपको यह सवाल समझ में आया या फिर नहीं। शाबाश दोस्तों, गुड। और इसको जल आप लोग शेयर भी करते रहिए दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, जितने भी आपके सगे भाई बहन दोस्त हैं सभी लोगों तक शेयर करिए, सबको पहचान बताइए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर आ रहा है। चलिए दोस्तों, यहाँ पर बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन सवाल है दोस्तों।
चलिए, दूरी समय चाल का सवाल है, बहुत ही बेहतर और आसान सवाल है। राधा को 26 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने पर 1950 मीटर की दूरी तय करने में कितने मिनट लगेंगे? ध्यान रहे दोस्तों, यूनिट का ध्यान रहे, यूनिट का ध्यान रहे, यूनिट दोनों का यूनिट समान होना चाहिए। यहाँ पर चाल है किलोमीटर प्रति घंटा में और दूरी है मीटर में, तो दोनों को समान बनाएंगे आप। चलिए, यहाँ पर दूरी कितना है? 1950, 1950 दूरी बट्टे चाल करेंगे, समय निकल के आता है। दूरी बट्टे चाल 26 से भाग दीजिए, लेकिन दूरी क्या है? मीटर में है, और चाल क्या है? किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इसको आप मीटर प्रति सेकंड में बदलिए। तो देखिए दो चीज़ें याद रखिएगा, मीटर प्रति सेकंड, किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए एक मशीन है जिसका नाम पाँच बटे अट्ठारह होता है, पाँच बटे अट्ठारह। अगर दोस्तों मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में जाते हैं, देखिए मीटर छोटा होता है और किलोमीटर ज़्यादा होता है, तो अगर मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में जाते हैं, यानी कम से ज़्यादा में जाते हैं, तो ज़्यादा वाला ऊपर, यानी अट्ठारह ज़्यादा है तो अट्ठारह बटे पाँच कर देंगे इसको, अट्ठारह बटे पाँच करेंगे। और ज़्यादा से कम में आएंगे तो कम वाला ऊपर, यानी पाँच बटे अट्ठारह करेंगे। बस यही एक तरीका है दोस्तों, इसको आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद इस सवाल को हल करने का सबसे बेहतर तरीका क्या है, देखिए। देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा है, ज़्यादा से कम में जाएंगे तो कम वाला ऊपर, ज़्यादा से कम में जाएंगे तो कम वाला ऊपर, यानी पाँच बटे अट्ठारह करेंगे, अट्ठारह चल जाएगा ऊपर यहाँ पर अट्ठारह। ठीक, अब इसको यह आएगा, जो भी उत्तर आएगा यह सेकंड में आएगा, और सेकंड को आप बदलेंगे मिनट में, तो मिनट बदलने के लिए क्या करते हैं, मिनट बदलने के लिए आप साठ से भाग कर देंगे बस। सेकंड को मिनट में बदलने के लिए साठ से भाग कर दीजिए, उत्तर आपके सामने है, देख लीजिए। यहाँ से दोस्तों कटेगा कटेगा पिटेगा, ठीक। और यहाँ से देखिए छः तिया अट्ठारह, तीन बार में ये भी कट जाएगा, और कटने वाला पाँच से कटेगा, ये भी पाँच से काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह और चार बचेगा पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस, तेरह दूनी छब्बीस और तेरह तिया उनतालीस, तीन तिया नौ, नौ बटे दो, नौ बटे दो का मतलब साढ़े चार, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कितना मस्त सवाल है दोस्तों, अब बहुत ही सिंपल है, बस इतना ही कैलकुलेशन करना है बस। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही बेहतर सवाल ये भी है दोस्तों। देखिए ये कह रहा है कि एक व्यक्ति को उसकी सामान्य चाल की तीन बट्टे चार चाल से चलते हुए एक निश्चित दूरी को तय करने में लगने वाला समय उसकी सामान्य चाल पर उसी दूरी को तय करने में लगने लगे समय से एक घंटा चालीस मिनट अधिक है। उस व्यक्ति को अपनी सामान्य चाल से दूरी को तय करने में कितना समय लगता है? अब आइए दोस्तों, देखिए कहा है उसी दूरी को, ध्यान रहे दोस्तों, दूरी जो पहले चल रहा था दूरी अभी भी वही है दोस्तों। जब दूरी समान होगा तो चाल का उल्टा समय होगा, और समय का उल्टा चाल होता है। कब? जब दूरी समान होता है तब। जैसे देखिए यहाँ पर चाल का अनुपात दिया है, चाल कहा है, पहले का चाल क्या था चार, और चल कितना से रहा है तीन, तो दूरी तो समान है, तो एस स्पीड है और स्पीड का उल्टा टाइम, स्पीड का उल्टा टाइम तो तीन और चार हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो समय में कितना ज़्यादा लग रहा है एक अनुपात, समय में कितना अनुपात एक अनुपात, लेकिन वास्तव में कितना एक घंटा चालीस मिनट, मतलब सौ मिनट, सौ मिनट का समय लग रहा है। तो पूछा है कि अगर वह सामान्य चाल से चले दूरी कितना समय में लगेगा, तो सामान्य चाल से चलेगा दूरी समय, दूरी को तय करने में समय कितना लग रहा था सामान्य चाल से तीन, तीन अनुपात, तो तीन अनुपात का मान पूछा है, बस तीन से गुणा कर दीजिए, यह मिनट में आएगा दोस्तों, और उत्तर घंटा में दिया है, बस कुछ नहीं करना, साठ से भाग कर देना है, साठ से भाग कर दीजिए, जीरो से जीरो कटेगा, तीन दूनी छः और दो से काटेंगे पाँच बार में कट जाएगा, यानी पाँच इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आप लोगों का दोस्तों कितना उत्तर आया है, अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए, और आप कितने प्रश्नों का सही उत्तर कर पाते हैं वो भी लास्ट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं, और अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर यह है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कहा है कि एक व्यक्ति शांत जल में नौ एक व्यक्ति शांत जल में नौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला सकता है, उसे धारा की दिशा में तैंतीस किलोमीटर जाने और धारा के विपरीत दिशा में इक्कीस किलोमीटर जाने में बराबर समय लगता है, धारा की चाल बताइए। दोस्तों ऐसे सवाल को अगर आप लगाने बैठ गए तो काफ़ी समय ले लेंगे और आपको समय ही बचाना है, तो समय बचेगा कैसे इसको समझिए। समय बचाने का तरीका दोस्तों आप ऑप्शन से हल करिए। इस सवाल को अगर ऑप्शन से हल करेंगे तो समय आसानी से बचा लेंगे, बहुत ही कम समय में सॉल्व कर देंगे। देखिए दोस्तों क्या है, धारा की जो भी चाल है वह शांत जल शांत जल में जो चाल है नाव का उससे कम ही आ रहा है, कम ही आ रहा है, ठीक है। चलिए तो इसको हल कैसे करेंगे। अगर अगर व्यक्ति 33 किलोमीटर दूरी तय कर रहा है, ठीक है, 33 किलोमीटर दूरी तय कर रहा है धारा की दिशा में, जब धारा की दिशा में चलेंगे तो चाल जुट जाता है, यानी चाल जुटने का मतलब क्या, नौ, हमने धारा का हमने जो है इसमें धारा का चाल यक्स मान लिया है तो नौ प्लस यक्स हो जाएगा, ठीक। अगर धारा के विपरीत 21 किलोमीटर चलते हैं तो धारा के विपरीत चलने पर चाल घट जाएगा, तो क्या हो जाएगा, नौ माइनस का यक्स, ठीक है। और जो समय यहाँ लगता है वही समय यहाँ भी लग रहा है दोनों साइड में, तो ये दोनों बराबर ही समय आएगा। बस ये तो कहा है हमने, जैसा कहा वैसा कर दिया। अब आपको ऑप्शन से हल कैसे करना है ये सीखिए। चारों विकल्प में से कोई ना कोई चाल सही है। अब आप कैसे पता करेंगे, देखिए यक्स का मान ही है चारों, तो आप इसमें से कोई एक मान लेके सेटिस्फाई कराइए। अगर दोनों ओर संख्या बराबर है, दोनों का मान बराबर आता है तो वही ऑप्शन सही होगा। लेकिन अब यहाँ पर दशमलव में देख रहे हैं, तीन दशमलव में है, एक दशमलव में नहीं है। हम हमेशा यही कहेंगे दोस्तों, जब भी आप चेक करिए तो हमेशा पूर्णांक संख्या को पहले चेक करिए। तो यहाँ पर पहले दो पूर्णांक संख्या है तो दो को हम लेकर चेक करते हैं। अगर दो यहाँ पर रखेंगे, यक्स का मान नौ दो ग्यारह, ग्यारह से भाग देंगे तैंतीस में तीन बार में जाएगा, तीन बार में जाएगा। यहाँ देखिए नौ में से दो घटाएंगे बचेगा सात, और सात में एक सात से जब इक्कीस में भाग देंगे सात तीन इक्कीस तीन बार जाएगा। इधर भी तीन इधर भी तीन, दोनों बराबर समय आ रहा है। इसमें कहा है बराबर समय लगता है, तो समय तो तीनों दोनों तीन आ रहा है, बराबर लग रहा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, अगला प्रश्न यहाँ पर यह है, आठ हज़ार रुपये की धनराशि को अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने वाली दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर निवेश करने पर यह धनराशि बानवे सौ इकसठ हो जाती है, तो समयावधि ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों इस सवाल को पेन नहीं उठाना है, बस आपको दिमाग लगाना है। देखिए अर्धवार्षिक हो जा रहा है, अर्धवार्षिक माने छः छः महीने पर ब्याज लग रहा है, तो इसका आधा कर देंगे पाँच परसेंट। लेकिन दोस्तों देखिए बानवे सौ इकसठ हो गया, बानवे सौ इकसठ हो रहा है, बानवे सौ इकसठ हो रहा है, बानवे सौ इकसठ मिश्रधन है और यह आठ हज़ार मूलधन है। यह किसी का न किसी संख्या का क्यूब है, तो इक्कीस का क्यूब है और यह आठ का क्यूब है, सॉरी हाँ ये देखिए बानवे सौ इकसठ बटे आठ सौ, सॉरी आठ हज़ार, यह इक्कीस का क्यूब हो रहा है बानवे सौ इकसठ और यह है बीस का, ठीक है। तो एक देखिए ये दस परसेंट का आधा करेंगे तो पाँच परसेंट, अब पाँच परसेंट का मान क्या होता है एक बटे बीस, एक बटे बीस यानी इक्कीस बटे बीस मिश्रधन बटे मूलधन इक्कीस बटे बीस आ रहा है, ठीक है। ये क्यूब हुआ, क्यूब का मतलब तीन साइकिल हो रहा है, तीन साइकिल, छः छः महीने का तीन साइकिल, तो छः छः महीने का तीन साइकिल होने का मतलब डेढ़ वर्ष, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है दोस्तों। चलिए कमेंट करिए आप लोग, क्या आप लोग समझ पा रहे हैं सवाल को? गुड। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर यह है, चलिए एक आयत, आयत का परिमाप और क्षेत्रफल क्रमशः चालीस मीटर और बहत्तर वर्ग मीटर है, तो इस आयत के विकर्ण की लंबाई कितनी होगी? चलिए दोस्तों यहाँ पर दिया है आयत का परिमाप और क्षेत्रफल, परिमाप दिया है, परिमाप क्या होता है? परिमाप two L plus B, L plus B, इसका मान कितना दिया है? चालीस दिया है, चालीस यानी एल प्लस बी का मान अगर निकालेंगे, एल प्लस बी का मान निकालेंगे तो बीस हो जाएगा, एल प्लस बी का मान निकालेंगे तो बीस निकलेगा। क्षेत्रफल एल इंटू बी का मान दिया है बहत्तर, एल इंटू बी का मान दिया है बहत्तर। हमसे क्या पूछा है? विकर्ण। विकर्ण पूछने का मतलब क्या पूछा हमसे दोस्तों? देखिए यही तो होता है, यह एल है और यह बी है, विकर्ण। तो विकर्ण में क्या इसका मान पूछा है, इसका मान पूछा है दोस्तों, तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? देखिए यह बी है। तो जो विकर्ण होता है दोस्तों वह क्या होता है, विकर्ण यानी डायगोनल बराबर हम कह सकते हैं कि एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, ए स्क्वायर में होता है, स्क्वायर हटाएंगे तो अंडर रूट में आ जाएगा। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, हमें निकालना है under root L square plus B square का मान, under root L square plus B square का मान निकालना है हमें। तो आप इसको हल कैसे करेंगे, देखिए हमें एल प्लस बी का मान पता है और एल इंटू बी का मान भी पता है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसका स्क्वायर कर दीजिए, इसका स्क्वायर कर देंगे तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या बनेगा, यह हो जाएगा L square plus B square plus two L B और बराबर बीस का स्क्वायर चार सौ। इसका मान हमें निकालना है, इसका मान दिया है, तो यह बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस घटा दीजिए इधर से, घट जाएगा तो यह हो जाएगा कितना, यहाँ से छः बचेगा और यहाँ से नौ में से चार गया तो पाँच, तीन में से एक गया तो दो, दो सौ छप्पन हो जाएगा दोस्तों। और दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन होगा, ठीक है, दो सौ छप्पन होगा। तो दो सौ छप्पन होगा, हमें किसका मान निकालना है, हमें विकर्ण निकालना है, यानी हमें अंडर रूट में L square plus B square का मान निकालना है, इसका मान निकालना है। तो इसका मान निकालना है तो क्या करेंगे, दोनों का अंडर रूट ले लीजिए, दोनों का, इधर का भी इधर का भी। इसका अगर अंडर रूट लेंगे तो यह हो जाएगा क्या चीज़, यह हो जाएगा सोलह, यानी under root L square plus B square बराबर क्या हो जाएगा सोलह। बस सोलह इसका विकर्ण हो गया, तो सोलह इसका सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, चलते हैं अगले प्रश्न पर। और अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए मेंसुरेशन का सवाल है दोस्तों। यह सवाल मेंसुरेशन का सवाल है, तो इस सवाल का उत्तर कितना होगा। चलिए यहाँ पर कहा है कि एक लंब वृत्तीय बेलन का आयतन चौरासी अड़तालीस घन सेंटीमीटर है और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में इसके आयतन के आंकिक मान के एक बटे आठ के बराबर है, तो बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। चलिए दोस्तों ध्यान से समझिएगा दोस्तों, बेलन की ऊंचाई हमें बताना है इस सवाल में। इस सवाल में हमें बेलन की ऊंचाई बताना है। एक लंबवृत्तीय बेलन का आयतन दिया है और वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल भी दिया है।
नहीं, इसमें आयतन दिया है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इसके आयतन के आंकिक मान का एक बटे आठ के बराबर है, यानी जो इसका कर्व सरफेस एरिया है दोस्तों वह है बेलन का जो वॉल्यूम है उसके एक बटे आठ के बराबर है। अब बेलन का आयतन है कितना, चौरासी अड़तालीस है, चौरासी अड़तालीस। यहाँ पर हम यहाँ पर कह सकते हैं C S A curve surface area बराबर चौरासी अड़तालीस गुणे एक बटे आठ, आठ से भाग देंगे, आठ एक अन्य आठ हो जाएगा और आठ पंजे चालीस, आठ छक अड़तालीस, एक सौ छप्पन आ जाएगा कर्व सरफेस एरिया। ठीक है, तो बेलन की ऊंचाई पूछा है दोस्तों, तो बेलन की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हम क्या करें, इसमें यहाँ से यहाँ पर भाग में दोस्तों गलती हो गया, एक बार इसको सुधार करेंगे। यहाँ से अब से भाग देंगे दोस्तों, आ, हाँ आठ से भाग देंगे, आठ करने आठ कट गया, जीरो आएगा, आठ पंजे चालीस, आठ छः अड़तालीस, यानी एक हज़ार छप्पन इसका कर्व सरफेस एरिया आएगा। कर्व सरफेस एरिया इसका एक हज़ार छप्पन आएगा। और आयतन तो पता है, हमें निकालना है क्या चीज़, ऊंचाई निकालना है, हमें ऊंचाई निकालना है। चलिए दोस्तों देखिए, यहाँ से हमें ऊंचाई निकालना है, तो यहाँ से देखिए बेलन का आयतन का सूत्र होता है, बेलन का आयतन का सूत्र होता है दोस्तों <coughs> पाई आर स्क्वायर एच बटे बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है टू पाई आर एच। ठीक है, और इसका मान दिया है चलिए इसका मान दिया है दोस्तों यहाँ से चौरासी अड़तालीस बटे एक हज़ार छप्पन, इसको जब भाग देंगे तो आठ बार में भाग देंगे तो कट जाएगा यह आठ से, ठीक है, आठ से कट जाएगा आठ बार में, तो इसका जो फाइनल आठ आएगा उत्तर, सॉरी उत्तर नहीं, इसको काटने पर आठ आएगा। यहाँ से एच से एच कट जाएगा और यहाँ से एक आर एक आर से कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से बचेगा आर बट्टे <coughs> दो <coughs> बराबर आठ, यानी आर का मान कितना हो जाएगा, यहाँ से आर का मान हो जाएगा दोस्तों सोलह। अगर आर का मान सोलह है तो हमें तो ऊंचाई निकालना है, तो ऊंचाई <coughs> ऊंचाई के लिए वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल से निकाल सकते हैं। टू पाई आर एच बराबर एक हज़ार छप्पन। तो यहाँ से जब हल करेंगे दोस्तों, यहाँ से जब इसको हल करेंगे तो फाइनल जो उत्तर आएगा वह है साढ़े दस आएगा, साढ़े दस आएगा, ठीक है, साढ़े दस। <coughs> तो साढ़े दस ऑप्शन नंबर बी में है, तो यह बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हमने 20 क्वेश्चन दोस्तों हम इसमें हल किए हैं और 20 क्वेश्चन को मैं आपको समझाने का प्रयास किया हूं। आप लोग कमेंट में बताइए, अपना बहुमूल्य समय आपने दिया है तो आप अपना फीडबैक हमें बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, कंसेप्ट आपको समझ में आया कि नहीं आया, आप हमें ज़रूर बताइए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।